यह दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम kilogram ka hisab करना सीखेंगे आलू के मूल्यों पर। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। हमारा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ेंगे, समझेंगे और इस वीडियो में बहुत ही गहराई से हम kilogram ka hisab करना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीका से, क्योंकि kilogram का यूज हमारे लाइफ में हमेशा होता है। जब भी हम मार्केट जाते हैं, कोई भी वस्तु खरीदते हैं, मान लीजिए कोई द्रव्य पदार्थ है जैसे चीनी हो गया, चावल हो गया, यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट है, वह जो प्रोडक्ट है हमको kilogram से दिया जाता है और kilogram ka hisab करना हम करने में हमको काफ़ी दिक्कत होती है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस टाइप के क्वेश्चन में और इस टाइप के प्रॉब्लम में आपको फंसना नहीं पड़ेगा, आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं, समझते हैं, उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, यदि रन तीन सौ यानी तीन सौ रुपये, ये जो है रुपये का सिंबल है, यानी तीन सौ रुपये की आलू पंद्रह के जी है। क्वेश्चन को समझिएगा, यानी तीन सौ रुपये आप पैसा दे रहे हैं तो आपको पंद्रह के जी आलू दिया जा रहा है। उसके बाद मान लीजिए कि आपको सिर्फ तीन के जी आलू लेना हो तो कितना रुपये देना पड़ेगा, यह निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, तो बड़ी आसान है। सबसे पहले क्या दिया है, तीन सौ रुपये की आलू पंद्रह के जी, तो हम यहाँ पर लिखेंगे solution, solution according to the question, यानी तीन सौ रुपये है ना, तो ये रुपये हमारा तीन सौ हो गया। तीन सौ रुपये की आलू कितना मिल रही है, तो हमको मिल रही है आलू पंद्रह के जी जो मिल रही है हमको तीन सौ रुपये की आलू मिल रही है। हमको निकालना क्या है, हमको तीन के जी का निकालना है। यहाँ पर पंद्रह के जी का मूल्य तीन सौ रुपये दिया है, या तीन सौ रुपये की आलू पंद्रह के जी मिल रही है और इसी के सहारे हमको तीन के जी का मूल्य निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको वन के जी यानी एक के जी का मूल्य निकालना है। अगर एक के जी का मूल्य निकल जाता है ना, तो तीन के जी, पाँच के जी, सात के जी यानी कितना हो के जी का मूल्य आप बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हैं। तो चलिए एक के जी का कैसे निकालते हैं वह ट्रिक यहाँ पर सीखिए। देखिए यहाँ पर क्या है, तीन सौ रुपये में आलू मिल रही है पंद्रह के जी, हमको एक के जी का निकालना है। तो देखिए जहाँ पर पंद्रह के जी है वहाँ पर आपको एक के जी कर देना है, जहाँ पर पंद्रह के जी वहाँ पर आपको एक के जी कर देना है, बराबर है तो बराबर लगा देना है, और ये तीन सौ रुपये है तो आपको इसमें का तीन सौ लिख देना है। अब देखिए हमने एक कर दिया है, पंद्रह के जगह पर एक कर दिया है, तो ये जो पंद्रह है बराबर के राइट में है और kg के गुना में यहाँ पर कोई भी चिन्ह नहीं है तो समझिए गुना छिपा है। तो जब कोई भी संख्या बराबर के राइट में रहता है और गुना में रहता है और बराबर के लेफ्ट में लाते हैं, तो अगर इधर गुना में है तो बराबर के लेफ्ट में आएगा, तो भागे में यानी जो भी नंबर है इसके बटे में लग जाएगा, क्योंकि भागा मतलब होता है बटा, यानी तीन सौ के बटे में ये वाला पंद्रह यहाँ पर लग जाएगा। और ये रुपए का सिंबल है तो रुपए का सिंबल यहाँ पर लगा दीजिए।
अब देखिए आपको सिंपल सा इसको सॉल्व कर लेना है, आपका एक kg का मूल्य यहाँ से निकलेगा। देखिए यहाँ पर पंद्रह से आपको डिवाइड करना है इस तीन सौ में, तो देखिए पंद्रह से कटेगा तीन सौ कितने बार में, देखिए यहाँ पर तीस है ना, तीस, इस जीरो को भी भूल जाइए, तो तीस जो है पंद्रह से दो बार में कटेगा, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह दूनी के तीस, यानी दो बार में ये तीस कटेगा और ये वाला जीरो आपको सिर्फ यहाँ पर उतार देना है। यानी कहने का मतलब है कि जब यहाँ पर तीन सौ में पंद्रह से डिवाइड करेंगे तो आपका बीस आएगा और यहाँ पर एक kg का मूल्य यानी वन kg का मूल्य आपका कितना रुपये हो गया, बीस रुपये। यानी हम क्या किए, यहाँ पर वन kg का मूल्य हम यहाँ पर बीस रुपये निकाल चुके हैं। देखिए ये एक kg जो था बराबर के राइट में था और ये जो था लेफ्ट में था, तो मैंने लेफ्ट राइट वाला जो है लेफ्ट में कर दिया और जो लेफ्ट में है उसको राइट कर दिया, और दोनों बराबर में है तो बराबर में रहने दिया। लेफ्ट राइट कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। तो एक kg का मूल्य हमारा बीस रुपये यहाँ पर निकल चुका है। हमको यहाँ पर तीन kg का मूल्य निकालना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जहाँ पर एक kg का मूल्य निकला है ना, यहीं पर बराबर के लेफ्ट साइड और बराबर के राइट साइड दोनों तरफ सिर्फ तीन से ही गुना कर देंगे और हमारा तीन kg का मूल्य निकल जाएगा। तो देखिए चलिए यहाँ पर कर देते हैं, एक kg है ना, तो एक गुने यहाँ पर तीन kg हो जाएगा और यहाँ पर क्या है बीस रुपये है, तो बीस रुपये तो रहेगा और इसमें हम क्या कर देंगे, यहाँ पर तीन से गुना कर देंगे। अब देखिए जब इन दोनों का गुना करेंगे तो आपका यहाँ पर तीन kg आएगा और जब इन दोनों का गुना करेंगे तो बीस तिहाई के आपका साठ और रुपए है तो रुपए हो जाएगा। यानी तीन kg का मूल्य आपका कितना रुपए होगा, साठ रुपए होगा और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। तो I hope कि इस तरीका को यूज करके इस तरह के जितने भी क्वेश्चन होंगे पाँच kg का, सात kg का, यानी कितना हो kg का निकालना, तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट भी जरूर कीजिएगा। उससे क्या होगा ना कि हमारे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आपकी तैयारी हमेशा चलती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।